हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Redmi 13C phone में आप लोग hotspot password को kaise change kar सकते हो। अगर आपके पास एक Redmi 13C phone है और इस फ़ोन में आप लोगों को hotspot password को चेंज करना है, आपके हॉटस्पॉट में जो पासवर्ड लगा हुआ है वो सबको पता चल गया गाइस, आपके दोस्त लोगों को। तो जब भी आप लोग हॉटस्पॉट को ऑन कर रहे हो तो सारे ही लोग जो है आपके हॉटस्पॉट के साथ कनेक्ट कर रहे हैं और आपका जो डाटा है वो बहुत ही जल्दी ख़त्म हो जा रहा है। तो कैसे आप लोग जो अपने hotspot password को चेंज कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। hotspot password को चेंज करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिलेगा पोर्टेबल हॉटस्पॉट का, देख सकते हैं ये रहा वो ऑप्शन। तो इस पोर्टेबल हॉटस्पॉट के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन होगा सेटअप पोर्टेबल हॉटस्पॉट का, तो इस सेटअप पोर्टेबल हॉटस्पॉट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को पासवर्ड देखने को मिलेगा, जैसे कि देख सकते हैं ये रहा। तो जो भी पासवर्ड लगा हुआ है इसको यहाँ पर से कट कर देंगे। कट करने के बाद जो नया वाला पासवर्ड आप लोग लगाना चाहते हैं उसको यहाँ पर डाल देंगे। जैसे कि यहाँ पर मैं नया वाला पासवर्ड देख सकते डाल दिया हूँ। डालने के बाद यहाँ पर ऊपर में जो ये राइट वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देंगे और क्लिक करते ही आपका जो hotspot password है वो चेंज हो जाएगा। अभी आप लोग यहाँ पर हॉटस्पॉट को ऑन करोगे तो जो आपका पुराना पासवर्ड था वो डालने से कनेक्ट नहीं होगा, जो नया वाला पासवर्ड है वही डालने से कनेक्ट होगा। तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने Redmi 13C phone में hotspot password को चेंज कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।